जल्दी जल्दी इस वेस्ट कंटेनर से बनाते हैं एक प्यारा सा क्यूट सा Planter. उस Planter को क्या नाम देंगे ये आपको देना पड़ेगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो इस तरह का कंटेनर आप ले लीजिए, Two ltr का ऑयल कंटेनर, और उस पर कुछ इस तरह से मार्किंग कीजिए। ये पार्ट जिस पर हम मार्क कर रहे हैं इसको हमें कट करना है। किचन में गए, गैस ऑन किया, चाकू गरम किया। गरम करने के बाद कुछ इस तरह से मैंने इसको कट कर दिया। टू मिनट में हो गया, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा। एजेस अगर आपको कुछ खुरदुरे टाइप लग रहे हों तो उसको स्मूथ कर दीजिए। अगर आपके पास रेगमाल हो तो उससे रब करके भी स्मूथ कर सकते हैं, वरना कोई बात नहीं, प्लांट तो ग्रो होंगे तो ये खुद ही कवर हो जाएगा। तो मैंने इसको कट कर दिया है। अब कुछ इस पर विंग्स क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। तो इस पर जो पहले से plastic का शेप है उसी को कट करेंगे हम। नाइफ़ गरम करेंगे और उसे भी कट कर लेंगे। इस हैंडल पर ज़रा ध्यान से देखिए, इसको हमें कट करना है क्योंकि हमें हैंग करना है। कोई डोरी नहीं बांधेंगे, कोई होल नहीं बनाएंगे, फिर भी हम हैंग करेंगे। तो ये होगा हमारा हैंगिंग के लिए कील। ये लीजिए, fast and quick cutting ready हो गई है। विंग्स भी रेडी हो गए हैं और हैंग करने के लिए ये क्या कहें इसको, आप बताइए, हुक है वो। उसको किसी भी रेलिंग पर, सरिया पर या कहीं पर भी आराम से हैंग कर सकते हैं। और ये मैंने विंग्स क्रिएट कर दिए हैं। तो दूर से तो कुछ कुछ Penguin जैसा लगने लगा है। तो क्या इसको Penguin planter का नाम दे सकते हैं? अच्छा लगा हो, आपको भी Penguin लग रहा हो तो आप क्लियर कीजिए। और ड्रेनेज होल के लिए हम इसके डाउन पर, बॉटम पर कुछ होल बना लेंगे। और अब हम इसको पेंट कर लेंगे। तो हम Penguin ही लग रहा है मुझे, तो मैं ब्लैक कलर लेकर आई हूँ और इसके विंग्स को और इसके हेड को ब्लैक कर देते हैं। ये फेविक्रिल्स हैं, फैब्रिक पर करने वाले कलर्स, इसको आप plastic पर भी कर सकते हैं। अब हम इसको नीचे भी बॉटम पर इसका बॉडी का शेप देते हैं और इसको भी ब्लैक कर देते हैं। साइड में भी कर देते हैं। ये तो बैक पर रहेगा तो छिपा रहेगा। बेस पर मैंने कोई पेंट नहीं किया है, वो तो येलो कलर ही अच्छा लग रहा है। और फिर ये देखिए कुछ इस तरह से हुक के पास भी मैंने शेड दे दिया है। अब आपको ये किस तरह का फिगर लग रहा है ये भी आप कमेंट सेक्शन में क्लियर कर सकते हैं। कभी तो ये फ्रॉग लगता है और कभी हनी बी, कभी Penguin। Penguin ज़्यादा लग रहा है शायद। तो हम कुछ डॉट्स डाल देते हैं।
बस टू कलर्स ही लगे हमारे और डन, पेंटिंग कंप्लीट। तो सच मैंने इस कंटेनर की पोजीशन देखते हुए अपनी इमेजिनेशन से ही कट किया है, क्या बनाया है क्या नहीं बनाया है, पर बहुत क्यूट लग रहा है। तो जैसा भी है, आपको कैसा लगा? लाइक करेंगे जब आप तो हमें पता चल ही जाएगा। दूसरे साइड पर भी हम डॉट्स लगा देते हैं और इसके विंग्स के बैक पोर्शन पे भी कुछ कलर्स कर देते हैं। किसी भी तरफ से दिखेगा तो ये कुछ अच्छा ही लगेगा। और बाकी तो इसमें प्लांट्स लगने के बाद ये पूरा कवर हो जाना है। तो आइज़ इसी कट पीस में से निकाल लेते हैं। ये देखिए इसके ऐसे मार्क्स किया राउंड राउंड और कट कर लिया मैंने सीज़र की हेल्प से। बहुत आसानी से ये कट हो गया है। अब हम इसको यहाँ स्टिक करते हैं। और यहाँ कटिंग्स में देखिए कुछ माउस शेप का पड़ा हुआ है, ये कटिंग्स में खुद ही निकला हुआ है तो इसको भी स्टिक कर देते हैं फेविकोल की हेल्प से। जो स्टोन वगैरह स्टिक करने के लिए हम फेविक्रिल लेते हैं उसी से हम स्टिक करते हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रॉग लग रहा है, कभी हनी भी लग रहा है, विंग्स देखते हुए हनी भी लग रहा है। तो ये यहाँ पर सेट कर देते हैं और टैप करते हुए इसको चिपका देते हैं, सूखने के लिए रख देते हैं एक या दो घंटे के लिए। सूख चुका है, मिट्टी हमने इसमें भर दी है और डोरी वगैरह बांधने की ज़रूरत थी ही नहीं। उसी हुक की हेल्प से जो इस कंटेनर का हैंडल था बस मैंने हैंग कर दिया है और इसमें लगा दिया है पर्सलेन, कुछ कटिंग लगाई है विनका की। तो आप भी अपने घर के किचन से कुछ वेस्ट कलेक्ट कीजिए, पड़ा हुआ कलर यूज़ कीजिए और इस तरह का कंटेनर बनाकर रेडी कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छे अच्छे से लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं अच्छे से वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।